हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। और आज के वीडियो में हम करने वाले हैं लेसन नंबर टू कक्षा सात का विषय अंग्रेजी का English रीडर का लेसन नंबर टू। पार्ट का नाम है The Wise मैन फर्स्ट, यानी कि बुद्धिमान व्यक्ति। एक्चुअली में क्या है, इसमें दो पार्ट हैं इसके। तो पहली पार्ट सेकंड लेसन में पहला पार्ट है और थर्ड लेसन में दूसरा पार्ट है इस कहानी का। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर यदि आपको इसकी पी डी एफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ा है, जिसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इसके हम सबसे पहले मीनिंग देख लेते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें एक्चुअली में है क्या, छोटा सा आपको शॉर्ट नोट दे दूं। यह जो बुद्धिमान व्यक्ति है एक राजा के यहाँ काम करता है, तो राजा जो है घोड़े की प्रशिक्षण देता है यह, और फिर जो जब ये रिटायर्ड होता है तो राजा इसको कुछ धन भी देते हैं और एक घोड़ा भी देते हैं। तो घोड़े को एक्चुअली में क्या है, जब ये घर पे लाता है तो घर पर उसको खिलाना पिलाना इसके लिए महंगा होता है, तो वो उसको बाज़ार में जाकर बेचता है। और किस तरह से उसको घोड़े से फिर वो एक्सचेंज करता है, किन किन चीज़ों का एक्सचेंज करता है उस घोड़े से एक दूसरे से, उसमें दी गई है। तो आपने शिक्षक के मार्गदर्शन में पढ़ें, और जब आप इस चैप्टर को समझेंगे अभी वीडियो में, तब भी आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली में इस चैप्टर में है क्या। चलिए हम आपको मीनिंग बता देते हैं इस चैप्टर की, कौन कौन सी मीनिंग आपको नोट करनी है। तो यहाँ बच्चों आपको मीनिंग दी गई है, तो इन मीनिंग को आप नोट करें कॉपी में, ठीक है। अब हम चलते हैं इसकी एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज में सबसे पहले आपको Question answer दिए गए हैं। Question answer में सबसे पहला क्वेश्चन है, why did he horse trainer and his wife decide to sell the horse. मतलब जो हॉर्स ट्रेनर था, जो हॉर्स ट्रेनर था जिसको राजा ने वो घोड़े का प्रशिक्षण दे रहा था जो, ठीक है, हॉर्स ट्रेनर तो जो था भोला नाम का, वो अपने जो घोड़ा दिया था राजा ने उसको बेचने का डिसाइड क्यों किया उसने, उसकी पत्नी ने। इसका सही आंसर इस तरह से हो जाएगा। देखो, the horse trainer and his wife decide to sell the horse because it ate a lot of fodder and it was expensive to feed it. मतलब उसने इनकी इसलिए डिसाइड किया उन लोगों ने क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ रहा था उसको खिलाना पिलाना, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, where did Bhola go to sell the horse. मतलब कहाँ उसने जो है सेल किया। तो Bhola went to the market to sell the horse, मतलब बाजार गया और उसने घोड़े को बेचा, बेचने के लिए बाजार गया। Whom did he meet first, सबसे पहले बाजार जाते समय उसको कौन मिला। He first meet a man with donkey, उसको सबसे पहले जो है एक डंकी यानी गधे वाला गधा मिला। Why did Bhola think of buying sheep, उसने जब जब एक्सचेंज करके उसके पास सीप आ गई भेड़, तो भेड़ को बेचने का मन क्यों बनाया उसने। तो देखो, Bhola thought that his wife would like to have a sheep in place of donkey. यदि Therefore he thought of wife, मतलब उसने यह सोचा कि उसकी पत्नी गधे के बजाय भेड़ लेना चाहेगी, इसलिए उसने यह भेड़ खरीदने के बारे में सोचा। नेक्स्ट है what did the girl having green mango ask the horse trainer, मतलब हरे आमों वाली लड़की ने अश्व शिक्षक से क्या पूछा, मतलब जो भोला था उससे क्या पूछा। देखो द ग्रीन मैंगो वाली लड़की ने पूछा, the green having the girl having green mangoes asked to the horse trainer whether his hen laid egg. हरे आम वाली लड़की ने अश्व शिक्षक से पूछा कि क्या उसकी मुर्गी अंडे देती है, इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट है सही गलत पे आपको टिक करना है। जैसे पहला है कि भोला's वाइफ वाज आशा, क्या भोला की वाइफ आशा है, तो उसकी गलत है जी, ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि भोला की वाइफ जो है कौन है, शांति, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा है Bhola spent little money for feeding his horse, क्या भोला जो है खाना खिलाने में मनी जा रही थी उसकी ना, उसको घोड़े को, तो जो हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट है his wife loved to eat mango chutney, क्या उसकी पत्नी को मैंगो चटनी पसंद थी, तो ये हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट है the girl had a basket full of mango green mango tree, तो ये हो जाएगा ट्रू, लड़की के पास हरी आमों की टोकरी थी। Bhola gave the sheep to the girl in exchange for his green mangoes, तो ये हो जाएगा फॉल्स, ठीक है। Write the one word, one word आपको बताना है, मतलब वन वर्ड आपको लिखना है कई शब्दों का एक वाक्य। जैसे वन हु ट्रेन्स हॉर्स, जो घोड़े को प्रशिक्षण देता है तो वो हो जाएगा हॉर्स ट्रेनर, इसको आप लिख दें यहाँ पे, ठीक है, पहले का। दूसरा है one who looks after sheep, तो जो सीप जो देखभाल करता है तो हो जाएगा सीपर्ड, ठीक है। One who ride the control an elephant, तो हो जाएगा महावत, जो हाथी को चलाता है। Person who control wild animal in circus, तो क्या हो जाएगा उसको, रिंग मास्टर, तो यह हो जाएगा चौथरे का रिंग मास्टर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट, मैच द कॉलम कहा गया है ए हर्ड ऑफ, क्या हो जाएगा, हर्ड ऑफ हो जाएगा कैटल, ठीक है, पहले का पहला। ए बंच ऑफ, तो बंच मतलब होता है गुच्छा, ठीक है, तो गुच्छा काय का होगा, तो जो हो जाएगा ग्रेप्स का, ठीक है, ई से मिलाएँगे आप ग्रेप्स का, पहले का ई दूसरे का ई। ए हीप ऑफ, तो हीप ऑफ का मिलाएँगे आप स्टोन से, ठीक है, ढेर। Next the bouquet of flowers, तो जो हो जाएगा बुके का फ्लावर्स, फोर्थ का डी।
ए स्वॉर्म ऑफ, तो जो हो जाएगा आपका बीस, ठीक है। एन आर्मी ऑफ, तो जो हो जाएगा सोल्जर, ठीक है। Combine the pairs of sentence given below using who, तो हु आपका हु का उपयोग करके आपको दो सेंटेंसों को कंबाइन करना है। जैसे यहाँ पर है दो सेंटेंस इस तरह से दिए गए हैं, the girl is wearing red sweater, the girl is Sarita. तो आप इस तरह से कंबाइन करेंगे। देखिए the girl who is wearing red sweater is Sarita, मतलब जो गर्ल ने, अ, रेड स्वेटर पहना है वो सरिता है। दूसरे को the boy is wearing blue cap, the boy is tallest boy in the class. तो इस तो इस तरह से बनाएंगे, the boy who is wearing a blue cap is tallest boy in the class. Next है दूस-, तीसरे का बनाएंगे Seema who study in class eighth is the most brilliant student of the class. Fourth को बनाएंगे आप John who is good story teller is telling an interesting story. और फिफ्थ का बनाएंगे Gurmeet helps the boy who is blind, ठीक है। नेक्स्ट है let's talk, sit in group चार four five and make list of domestic animal and bird. कहा गया है कि आप बैठिए और डोमेस्टिक एनिमल घरेलू जानवर जो पालते हैं और पक्षियों के नाम आपको बनाना है। देखो डोमेस्टिक एनिमल हो जाएंगे काऊ, डॉग, रैबिट और माउस घरेलू। इधर बर्ड में हो जाएंगे पिजन, कैरेट और पैरट और कैट, ठीक है। कैट कहाँ से आ गया, तो कैट मत लिखना आप, ठीक है। वैसे और मैं बता दूं बर्ड्स में क्या क्या हो जाएंगे, बे, और काइट भी हो जाएगा, काइट, ठीक है। स्पैरो भी हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा कैट, ठीक है, किसमें, डोमेस्टिक एनिमल में। Compare your list and discuss about their usefulness, अपनी सूचियों का मिलान करें, उनकी उपयोगिता के बारे में चर्चा करें, ठीक है। तो आपको उनके सेंटेंस बनाना है जो आपने ऊपर लिखे हुए हैं। फिर कहा गया है ask the following question and fill up the table, मतलब जो क्वेश्चन है इसके अनुसार आपको फिल करना है टेबल। तो टेबल आपके सामने दी गई है कि बर्ड्स, क्रो है, सेवरल है, एनिमल्स में क्या क्या आ जाएगा, ठीक है। कहा गया है write a paragraph using the group of bird in below. नीचे आपको बर्ड दिए गए हैं, ठीक है, उन बर्ड की सहायता से आपको एक पैराग्राफ लिखना है। तो पैराग्राफ जो आंसर में आपको मेंशन है नीचे, तो इनकी सहायता से पैराग्राफ लिखा है, तो आप इन पैराग्राफ को भी लिखें, ठीक है। इस तरह से आपका ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बच्चों take care, bye bye, see you soon. चलो मैं इनको और समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पर है लेट्स डू इट में read the following sentence and rewrite them using should not शुड नॉट, ठीक है। तो वो प्लांट पहला है जैसे प्लांट न्यू ट्रीज, तो we should not, we should plant new tree, मतलब हमें नए पौधे लगाने चाहिए, ठीक है। जैसे दूस-, दूसरे में कहा गया है सेंटेंस में नेवर कट ग्रीन ट्री, तो नेवर मतलब हमें नहीं काटना चाहिए ना, तो हमें लगना we should never cut green tree, मतलब हमें ग्रीन ट्री कभी नहीं काटना चाहिए, नेवर कभी नहीं। Do not hurt any animal and birds, मतलब ज-, पशु पक्षियों को हमें हर्ट नहीं पहुंचाना चाहिए, परेशान नहीं करना चाहिए, तो वी शुड नॉट हर्ट, ठीक है, एनिमल एंड बर्ड्स। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।